नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर bhagalpur जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी की अध्यक्षता में समीक्षा भवन में एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर पटना के अधिवेशन भवन में आयोजित राज्य स्तरीय नशा मुक्ति कार्यक्रम का सीधा प्रसारण भी किया गया। कार्यक्रम के दौरान निबंध, वाद विवाद और पेंटिंग प्रतियोगिता के विजेताओं को जिलाधिकारी ने प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया। वहीं जिलाधिकारी ने सभी अधिकारियों और उपस्थित लोगों को आजीवन नशा से दूर रहने की शपथ भी दिलाई। जिलाधिकारी ने अपने संबोधन में नशे के दुष्परिणामों पर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि नशा वायरस की तरह समाज में फैल रहा है, खासकर युवा वर्ग, विशेष रूप से कक्षा 9वीं से 12वीं के छात्रों में इसका प्रभाव बढ़ता जा रहा है। उन्होंने जोर दिया कि बच्चों को सही मार्गदर्शन देकर समाज में जागरूकता फैलाने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा, नशा एक व्यक्ति ही नहीं बल्कि पूरे परिवार को बर्बाद कर सकता है। समाज कल्याण और शिक्षा विभाग को उन क्षेत्रों में जागरूकता अभियान चलाने होंगे जहां नशे का प्रभाव देखा जा रहा है। यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस फैलाव को कैसे रोकें और समाज को नशा मुक्त बनाएं। कार्यक्रम में नगर पुलिस अधीक्षक डॉक्टर के रामदास, संयुक्त निदेशक जनसंपर्क नागेंद्र कुमार गुप्ता, जिला परिवहन पदाधिकारी जनार्दन प्रसाद सिंह, अपर समाहर्ता आपदा प्रबंधन कुंदन कुमार, उत्पाद अधीक्षक, अनुमंडल पदाधिकारी समेत कई अन्य अधिकारी उपस्थित रहे।
और इसके साथ संविधान दिवस है, हम लोगों ने दोनों को सेलिब्रेट किया है। साथ ही नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर हमारे समस्त अधिकारियों ने, कर्मियों ने, जितने भी यहाँ कर्मी कार्यरत है विभिन्न जगहों पर, सभी लोगों ने नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर शपथ लिया है कि न नशा करेंगे और न नशा दूसरे को करने देंगे। मैं आपके माध्यम से सभी अभिभावकों को मैं अपील करता हूँ, मैं उनसे अनुरोध करता हूँ कि नशा एक बहुत ही वाहियात चीज़ है, जिसमें एक बार आदमी के इन कर जाने पर वहाँ से निकलने का रास्ता मुश्किल होता है। इसलिए अपने बच्चों को, अपने समाज के सभी बच्चों को, सभी अभिभावकों को भी नशा नहीं करने के लिए प्रेरित करें और यदि कोई नशा कर रहा है तो उससे मुक्ति के लिए प्रेरित करें। इसके लिए सदर अस्पताल में और हमारे विभिन्न जगहों पर नशा मुक्ति केंद्र भी बनाया गया है। यदि कोई ऐसा पीड़ित व्यक्ति है तो उसे वहाँ एडमिट कराएं ताकि हमको उनको नशा की चपेट से बाहर निकालें और उनको स्वस्थ रख सकें, उनके परिवार को स्वस्थ।
2024 को नशा मुक्ति दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर बिहार के प्रत्येक जिलों में प्रभात फेरी का आयोजन किया गया है तथा साथ में ही पटना में प्रोग्राम का आयोजन किया जा रहा है, जिसका वेबकास्टिंग हर एक जिले में किया जा रहा है। इसमें प्रत्येक व्यक्ति को नशा से मुक्त रहने का संदेश दिया जा रहा है।
वहीं मद्य निषेध दिवस के अवसर पर प्रशिक्षु डीएसपी सह जगदीशपुर थानाध्यक्ष विकास आनंद ने मध्य विद्यालय जगदीशपुर द्वारा आयोजित मद्य निषेध जागरूकता रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। दरअसल यह रैली विद्यालय से शुरू होकर मुख्य बाजार और प्रखंड कार्यालय से होते हुए विद्यालय मैदान पहुंचकर संपन्न हुई। रैली के समापन के बाद थानाध्यक्ष ने छात्रों को मद्य निषेध का संकल्प दिलाया। इससे पहले विद्यालय में संविधान दिवस पर विशेष चेतना सत्र का आयोजन किया गया, जिसमें संविधान में दिए गए देश के नाम की आकृति बनाकर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। सत्र में संविधान की प्रस्तावना, मूल अधिकार और मूल कर्तव्यों का वाचन भी किया गया। मद्य निषेध दिवस के तहत विद्यालय में विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया, जिसमें चित्रांकन, निबंध लेखन, लघु नाटिका और संविधान से संबंधित क्विज शामिल थे। कार्यक्रम में प्रधानाध्यापक आशुतोष चंद्र मिश्र, नवल किशोर पंजियारा, राजीव कुमार, बाल सांसद और मीना मंच के सदस्य सहित सभी छात्र छात्राएं उपस्थित रहे। भागलपुर में मजदूर किसान संगठनों के प्रतिरोध मार्च पर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज की घटना ने माहौल को तनावपूर्ण बना दिया है। दरअसल यह मार्च 18 सूत्रीय मांगों को लेकर देशव्यापी आह्वान के तहत आयोजित किया गया था, जिसमें एक्टू, एटक, सीटू, सेवा, इंटक, AIUTC, BRKS और AIKKMS जैसे प्रमुख संगठनों ने भाग लिया। मार्च की शुरुआत घंटाघर चौक से हुई थी और प्रदर्शनकारियों का लक्ष्य कलेक्ट्रेट पहुंचकर ज्ञापन सौंपना था, लेकिन जैसे ही प्रदर्शनकारी कलेक्ट्रेट पहुंचे, सदर SDM Dhananjay Kumar के निर्देश पर पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया। इससे प्रदर्शनकारियों में अफरा तफरी मच गई और पुलिस ने कुछ कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया। वहीं सदर SDM Dhananjay Kumar ने घटना पर कहा कि प्रदर्शनकारियों ने लिखित सूचना दिए बिना कलेक्ट्रेट के पास लोगों के आवागमन को बाधित किया। उन्हें दूसरी जगह प्रदर्शन करने के लिए कहा गया, लेकिन जब वे नहीं माने तो कार्रवाई करनी पड़ी। उन्होंने बताया कि 3-4 प्रदर्शनकारियों को हिरासत में लिया गया है।
देखिए, यहाँ पे एक तो बिना किसी परमिशन के समाहरणालय के मुख्य गेट को बाधित कर दिया गया था, जिससे जो भी आम नागरिक है जिनको विभिन्न प्रकार का कार्य होता है समाहरणालय में, उनको भी आने जाने में समस्या हो रही थी। साथ ही साथ पूरे कार्य को बाधित कर दिया गया था। इसके अलावा जब उनको बोला गया कि वो मुख्य गेट छोड़ के अपना धरना प्रदर्शन करने, तो वो एग्रेसिव होके वो बल और सबके साथ उलझने लगे। इसके बाद हम लोग को 2-3 लोगों को यहाँ से अरेस्ट करके स्थानीय थाना में।
भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर जगदीशपुर थाना क्षेत्र के चेक पोस्ट के पास पुलिस ने एक व्यक्ति को अवैध अंग्रेजी शराब के साथ गिरफ्तार किया है। दरअसल गुप्त सूचना के आधार पर वाहन जांच के दौरान पुलिस ने एक बिना नंबर प्लेट की हीरो होंडा मोटरसाइकिल को रोका।
जिसमें तलाशी लेने पर मोटरसाइकिल से 180 ml की कई बोतलें और 15 लीटर शराब बरामद की गई। पूछताछ में आरोपी ने अपना नाम अभिराम कुमार दास बताया, जो गोड्डा जिले का निवासी है। पुलिस के अनुसार आरोपी झारखंड से भागलपुर की ओर शराब की तस्करी कर रहा था। वहीं मामले की जानकारी देते हुए जगदीशपुर थाना अध्यक्ष एवं प्रशिक्षित डीएसपी विशाल आनंद ने बताया कि आरोपी को अवैध शराब ले जाने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है और आगे की जांच जारी है।
आज टोटल 40 लीटर के करीब में दारू पकड़ा गया है। गुप्त सूचना के आधार पे पुलिस गई थी और एक बाइक पकड़ा गया जो अज्ञात नंबर की बाइक है, होंडा कंपनी की। और जो 40 लीटर टोटल दारू पकड़ा गया उसमें से 15 लीटर बॉटल है और 140 पाउच है। तो टोटल 40 लीटर है। और एक आदमी को गिरफ्तार किया गया है जिनका नाम अभिराम कुमार दास है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। मोटरसाइकिल का सत्यापन किया जाएगा और आगे की कार्रवाई की जाएगी।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, भागलपुर, बिहार। कॉल करें 9431446600।
सुल्तानगंज प्रखंड में 27 NOVEMBER को पैक्स अध्यक्ष और कार्यकारिणी पद के चुनाव होंगे। जिला निर्वाचन पदाधिकारी के निर्देश पर प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं सुल्तानगंज निर्वाचन पदाधिकारी संजीव कुमार ने चुनाव की सभी तैयारियों को पूरा कर लिया है। सुल्तानगंज प्रखंड के 7 पंचायतों में चुनाव होना था, लेकिन 3 पंचायतों में निर्विरोध निर्वाचित उम्मीदवारों के कारण वहां चुनाव नहीं होगा। शेष 4 पंचायतों असियाचक, कटहरा, करहरिया और नया गांव में पैक्स अध्यक्ष और कार्यकारिणी पदों के लिए मतदान होगा। मतदान सुबह 7:50 से शाम 4:50 तक आयोजित होगा। चुनाव को शांतिपूर्ण और निष्पक्ष तरीके से संपन्न कराने के लिए सभी बूथों पर सेक्टर मजिस्ट्रेट, पुलिस बल, महिला पुलिसकर्मी और सैफ के जवानों को तैनात किया गया है। इस दौरान प्रखंड के कर्मचारी और पुलिस अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। निर्वाचन पदाधिकारी ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि मतदान के लिए सभी आवश्यक इंतजाम सुनिश्चित कर लिए गए हैं। भागलपुर के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत रामपुर खुर्द गांव के राजपूत टोला में एक झाड़ी में नवजात जीवित बच्ची मिलने से हड़कंप मच गया। खेत में झाड़ी के पास सुबह स्थानीय लोगों ने बच्ची को देखा जो प्लास्टिक में लिपटी हुई थी, जिसमें केवल उसका चेहरा खुला हुआ था।
स्थानीय लोगों ने बताया कि बच्ची रात भर खुले आसमान के नीचे पड़ी रही, लेकिन वह सुरक्षित है। बच्ची को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग जुट गए। मुसेरी गांव की निवासी झुलवा देवी ने बच्ची को अपनी बेटी मानकर घर ले जाने का प्रयास किया। इसी बीच किसी ने 112 नंबर डायल कर पुलिस को सूचित कर दिया, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और बच्ची को सुरक्षित निकालकर पहले नाथनगर रेफरल अस्पताल पहुंचाया। वहां डॉक्टरों ने उसे बेहतर इलाज के लिए मायागंज सदर अस्पताल भेज दिया। वहीं बच्ची के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए नाथनगर अनाथालय की दत्तक ग्रहण कोऑर्डिनेटर अनुश्री भी सक्रिय रही। बच्ची को चिकित्सीय निगरानी में शीशे के अंदर रखा गया है और डॉक्टरों ने उसकी स्थिति को स्थिर बताया है। इस घटना ने इलाके में संवेदनशीलता बढ़ा दी है और पुलिस बच्ची के माता पिता की तलाश में जुट गई है।
बच्चा रात में फेंक दे 10 बजे, तऽ हमनी रात में सोचलियै बिल्ली के बच्चा कोन छै, ढेलो मारै लिए नहीं तऽ चुप हो जाइ छलै।
हम्म हम्म।
आरो जब सुबह उठलियै रातो जा टॉर्च बारी जाइए देखे, लेकिन काला पन्नी में जे छलै नी तऽ नहीं देखाई पड़ै।
कहाँ फेकलो गेलै?
हमरो घर पीछे में रामपुर खुर्द।
कहाँ? रामपुर खुर्द। कै महीना बच्चा छै?
रात में, रात के 10 बजे रात में फेंक। हाँ,
की नाम छै अपना?
पुतुल।
भागलपुर के सदर अस्पताल में जिला स्वास्थ्य समिति और जीवन जागृति सोसाइटी के संयुक्त तत्वाधान में अर्बन लोकल बॉडी वर्कशॉप का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में सदर अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर राजू, नगर निगम की महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल, उप महापौर डॉक्टर सलाउद्दीन अहसन, शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजय कुमार सिंह, नगर निगम के वार्ड पार्षद और अस्पताल के अन्य कर्मचारी उपस्थित थे। कार्यक्रम में जीवन जागृति सोसाइटी ने CPR का डेमो प्रस्तुत किया। इसका उद्देश्य सड़क दुर्घटनाओं में बढ़ोतरी को देखते हुए लोगों को आपातकालीन चिकित्सा से सहायता देने के लिए तैयार करना था। विशेष रूप से वार्ड पार्षदों को प्रशिक्षित करने पर जोर दिया गया ताकि उनके क्षेत्रों में ऐसी घटनाओं के दौरान त्वरित और प्रभावी कदम उठाए जा सके। सदर अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर राजू ने बताया कि वर्कशॉप का उद्देश्य न केवल CPR प्रशिक्षण देना था, बल्कि शहरी जनसंख्या के बढ़ते दबाव को ध्यान में रखते हुए नगर निगम क्षेत्रों में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोलने की योजना पर चर्चा करना भी था। उन्होंने महापौर और पार्षदों से अपील की है कि यदि नगर निगम के पास स्वास्थ्य केंद्र के लिए उपयुक्त जमीन है तो वह स्वास्थ्य विभाग को प्रदान करे। इस वर्कशॉप में स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर बनाने और दुर्घटनाओं के दौरान प्राथमिक उपचार की जागरूकता बढ़ाने पर जोर दिया गया। वहीं उपस्थित लोगों ने कार्यक्रम को उपयोगी और प्रभावशाली बताया।